नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत है हमारे YouTube चैनल स्पीड नेटवर्क पर। दोस्तों, आज के इस लेटेस्ट वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं ईपीएस 95 पेंशनरों को लेकर के, पेंशन बढ़ोतरी को लेकर के। कल एक अहम बैठक की गई। जी हाँ दोस्तों, कल की बात है, आपको बता देते हैं एकदम राइट राइट। कल की एक हज़ार दिन पूरे हो चुके हैं आंदोलन के, तो एक हज़ार दिन पूरे हो गए तो उस पर उपवास, एक दिन का पूरा उपवास रखा गया और काफ़ी वहाँ पर लोग आए थे और वहाँ पर यह भी आश्वासन दिलाया गया कि इस दिन से आपको पेंशन मिल जाएगी। तो वो किस दिन से आपको पेंशन मिलने वाली है वो इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताने की कोशिश करूँगा। एक दोस्तों एग्जिट तरीके से मैं आपको बताऊंगा कि आपको कब से पेंशन मिलने वाली है और कल की जो बैठक हुई थी उस बैठक के अंदर क्या निर्णय लिया गया क्या नहीं, उसके बारे में पूरी विस्तार से इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं। दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे छोटा सा रिक्वेस्ट रहेगा कि अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करके और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर आपको विश्वास के साथ में क्वालिटीमंद वीडियो दिया जाता है और फेस टू फेस वीडियो आपको मिलता है। क्योंकि दोस्तों मैं आपको बता दूं कि E P S ninety five पेंशनरों का एकमात्र भरोसेमंद यूट्यूब चैनल है जहां पर आपको फेस टू फेस वीडियोज़ मिलते हैं। आप कहीं पर जा कर के चेक कर सकते हैं, जहां पर हो सकता है बहुत सारे ऐसे चैनल हैं, लेकिन E P S ninety five पेंशनरों की न्यूज़ अपडेट है वो किसी चैनल पर फेस टू फेस नहीं दी जाती है। एकमात्र हमारा चैनल है स्पीड नेटवर्क जहां पर आपको दी जाती है, क्योंकि इस पर एक लाख प्लस लोगों का भरोसा है, एक लाख प्लस हमारे सब्सक्राइबर है तो उनका भरोसा है, तभी तो इतने लोग जुड़े हुए हैं। एक लाख लोगों ने अगर मेरे पर भरोसा किया है तो कुछ ना कुछ यार मैं दे रहा हूँ, दे रही हूँ आपको। तो आपसे भी रिक्वेस्ट है कि यार प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। अब चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं, मुख्य सुर्खियों पर नज़र डालते हैं आज के। आपको बता दें कि E P S ninety five पेंशनरों की पेंशन बढ़ोतरी का जो मुद्दा है वो पिछले कई साल से चल रहा है, लेकिन अब आपको बता दूं कि E P S ninety five पेंशनरों का एक हज़ार दिन का बुल्ढाना आंदोलन है वो कंप्लीट हो चुका है। आज तकरीबन एक हज़ार पाँच दिन हो गए हैं। उस अवसर पर कल एक मीटिंग रखी गई थी, ठीक है, एक मीटिंग रखी गई थी E P S ninety five पेंशनरों की। तो एक उस मीटिंग के अंदर एक हज़ार दिन पूरे हो चुके थे, ठीक है। इस टॉपिक पर रखी गई थी कि एक हज़ार दिवस पूरे हो चुके हैं और इस दिन आज हम उपवास रखते हैं। तो वहाँ पर हज़ारों की संख्या में लोग एकत्रित हुए और एक उपवास रखा गया। एक मतलब सरकार को एक मैसेज भेजा गया कि आज बुलढाणा में आंदोलन चलते हुए एक हज़ार दिन कंप्लीट हो चुके हैं और आज के दिन हम उपवास रख करके ही सरकार तक ये हमारी आवाज़ पहुंचा सकते हैं। तो देखिए, ऐसे करने से होता ही क्या है, पहले आपको बता देता हूँ ऐसे करने से होता क्या है। ऐसे करने से ये होता है कि अगर कोई भी बंदा किसी भी तरफ आकर्षित करना होता है ना किसी को भी, तो कुछ नया करना पड़ता है। तो एक हज़ार दिन का हमने आंदोलन कर दिया और फिर हम ऐसे ही चलते रहें तो कोई हमारी तरफ नज़र उठा करके भी नहीं देखेगा, ठीक है। लेकिन हमने जब एक हज़ार दिन का आंदोलन कंप्लीट करके और उसके बाद में जब हमने वहाँ पर मीटिंग की गई थी और हज़ारों लोग एकत्रित हुए थे, तब जा कर के वहाँ पर लोगों ने देखा है कि चलो E P S ninety five pensioner है वो वहाँ पर एकत्रित हुए हैं तो कुछ न कुछ उनके गड़बड़ है, या फिर जो आसपास के नेता लोग होते हैं उनको भी बुलाया जाता है और ये समस्या आगे तक पहुंचाई जाती है। जब तक लोकसभा और राज्यसभा में ये हमारी समस्या नहीं गूंजेगी, नहीं पहुंचेगी, तब तक मुझे नहीं लगता कि कुछ इसका होने वाला है। जब तक लोकसभा और राज्यसभा में ये हमारी न्यूज़ पहुंचेगी तभी जा कर के ही हमें सब कुछ मिलने वाला है, तब तक बिल्कुल भी कुछ नहीं मिलने वाला है हमें। ये मैं आपको गारंटी लेकर के बता दूँ, ठीक है। बाकी E P S ninety five पेंशनरों की जो पेंशन बढ़ोतरी का मुद्दा है वो कई दिनों से चल रहा है, तो ये इसमें एक दो साल का मुद्दा हो तो, हो तो वो जल्दी से निपट जाता है। अब आपको खुद को अंदाज़ लगा लेना चाहिए कि ये मतलब पाँच छः तकरीबन साल हो गए ना, हाँ पाँच छः साल। इसमें मैं जब से आया हूँ मुझे भी हो गए कम से कम दो साल, दो साल मेरे को भी इसमें एंट्री मारने के बाद में दो साल हो गए। अब दोस्तों इस मीटिंग का एक ही मतलब निकला कि इसमें आश्वासन दिलाया गया है कि आपको 20 दिन के अंदर पेंशन मिल जाएगी, 20 दिन के अंदर आपको पेंशन मिल जाएगी। 20 दिन में से भी कम हो गए वो दिन। अब आपको फाइनल 20 दिन के अंदर पेंशन मिलती है या फिर नहीं मिलती है, या फिर देखते हैं कि फिर इसमें कोई नया कुछ करना पड़ेगा या फिर आंदोलन करना पड़ेगा या फिर फिर से आंदोलन, फिर से धरना प्रदर्शन करना पड़ेगा या फिर क्या करना पड़ेगा। दिल्ली में जब किया था हमने, दो तीन साल पहले की बात हो गई वो, दिल्ली में जब किया था तो उस समय काफ़ी लोगों की नज़र हमारी तरफ पड़ी थी, लेकिन उस समय एक्टिव कम थे, मीडिया वाले कम थे, यूट्यूब चैनल वाले कम थे। तो अभी अभी हमें ना, अभी वैसा हो जाए ना कुछ तो हम उस अपडेट को उठा लेंगे और भारत के ये गारंटी लेते हैं कि भारत के कोने-कोने तक ये पहुंचा देंगे हम, भारत के एक-एक कोने तक हम इसको पहुंचा देंगे।
ये बात है। बाकी कोई भी अपडेट होगी और कहीं पर भी धरना प्रदर्शन होगा तो हम आपको साथ में मिलेंगे। अगर पेंशनरों के हित के लिए किसी भी प्रकार से ज़रूरत पड़े तो मैं आपके साथ में रहूँगा, चाहे कहीं पर भी जाना पड़े, चाहे कुछ भी करना पड़े, ठीक है। बुल्ढाना में आंदोलन चलते हुए आज एक हज़ार दिन, एक हज़ार पाँच दिन हो गए, लेकिन कल बैठक की गई थी कि अब सरकार ने हमें टाइम दिया बीस दिन का, तो बीस दिन के अंदर पेंशन मिल जाएगी तो बढ़िया है, अगर नहीं मिलेगी तो हम नई रणनीति बनाएंगे। ये बात है। आशा करते हैं कि बीस दिन के अंदर आपकी पेंशन बढ़ोतरी हो जाए, आगे का जो झंझट है वो नहीं रहे और नहीं हमें माथापच्ची करनी पड़े। और अगर नहीं मिलती है पेंशन तो फिर तो करना ही है ये सब कुछ। बाकी आप कहाँ तक सहमत है वो कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। मैं हमेशा कमेंट बॉक्स पढ़ता हूँ और ऑन भी रखता हूँ, चाहे आप कैसा भी कमेंट करो, कमेंट बॉक्स कमेंट सेक्शन है वो हमेशा ऑन रहेगा, ये बात है। तो बाकी मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ में। आप कैसे हैं, घर पर रहें, सुरक्षित रहें और वीडियो को शेयर करना है, क्योंकि एक लाख लोगों का हमारे चैनल पर भरोसा है, तो उन्होंने कुछ सोचकर ही चैनल को सब्सक्राइब किया है। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ आप भी अगर वीडियो देख रहे हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, ताकि E P S ninety five पेंशनरों की हर एक अपडेट आप तक पहुंचती रहे, आपको इधर उधर जाने की कोई भी ज़रूरत ना पड़े। बस दोस्तों, मिलते हैं नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय।